आए आज हम कलकता की एक खुबसूरत विरासत की कानूनी जांच परतार पर नजर डालते हैं जहां हम देखेंगे कि कलकता की मशूर ट्राम को सुरक्षित रखना क्यों जरूरी है ट्राम कलकता के इतिहास, संस्कृती और पहचान को एक अनूठा स्वरूप देता है एक सदी से भी ज्यादा समय से शहर की सड़कों पर घूमने वाला एक यात्रा का साधन होते हुए भी ट्राम कलकता के शहरी पहलू का अटूट हिस्सा बन गया है जो यहां के निवासी और परेटक दोनों की ही कलपनाओं को प्रभावित करता है हाली में कलकता हाई कोट ने कैतिहासिक फैसला सुनाया जिससे एक नई बहस छिड़ गई है नयायले का फैसला इस प्रतिष्टिक ट्राम की सुरक्षा से जुड़ा है जो शहर के बीते हुए दास्तान का साकार प्रतीक है और उसकी मजबूत विरासत का प्रमाण है इस पैसले ने प्रगती और संस्कृतिक सुरक्षा के बीच की कोमल संतुलन पर बहस को जगा दिया है जिसके साथ कलकता में ट्राम के भविश्य से जुड़े कई महत्वपुन सवाल सामने आये हैं कलकता में ट्राम की क्या महत्ता है ये समझने के लिए हमें उसकी इतिहासिक परिस्थिती में परिवेश करना चाहिए ट्राम की शुरुआज शहर में साल 1873 में हुई जिससे शहरी परिवहन में एक नए युप का आरंब हुआ विगत इतने सालों में ट्राम ने कलकता के परिवहन प्रनाली को सक्रिय रूप से बढ़ाया है शहर के अलग-अलग हिस्सों को जोड़ा है और नगरों के निवासियों को एक अनूटे सफर का अनुभव कराया है यही नहीं बलकि अपने उपयोगी उदेश्य से आगे बढ़कर ट्राम कलकता की विरासत का प्रतीक बन गया है जो शहर की विशेश पहचान को दर्शाता है पट्रियों की ट्रैक पर चलने वाली धुन, पुराने डिजाइन और धीरे-बीरे सफर ने एक ऐसा दिल्चस्पी वाला अनुभव पैदा किया है जो कलकता के सांस्कृतिक विरासत से गहरे रूप से जुड़ा है कलकता में ट्रैम पर सवार होना बिलकुल अलग अनुभव है जो यात्रियों को सिर्फ एक जगह से दूसरे जगह तक नहीं पहुचाता बलकि उन्हें एक अलग युग में भी ले जाता है उसकी हलकी लहराई हुई गती और व्यस्त गलियों के बीच एक ऐसा पैनरॉमिक दृष्च तयार होता है जो सुखत और प्रवोधक दोनों ही है ये यादे में पुरानी पीडियों के लिए प्रियस्मृतियां जगाती है जबकि युवा पीडियों के लिए शहर की सम्रिद्ध विरासत का एक जलब प्रदान करती है कलकत्ता हाई कोट के सामने रखे गए मुद्दे में मुख्य रूप से कलकत्ता की सांस्कृतिक विरासत की रूप में ट्रैम की सुरक्षा का मुद्दा था नियायले ने ट्रैम सुरक्षा के पक्ष और विपक्ष द्वारा पेश किये गए अलग-अलग तरक और प्रमानों पर गौर किया ट्रैम की सुरक्षा के पक्ष में खड़े प्रार्थियों ने उसकी इतिहासिट, सांस्कृतिक और आर्खिट्रेक्चरल भूमिका पर बल दिया प्रार्थियों ने ट्राम को कलकत्ता की पहचान का साकार प्रतीक के रूप में मानेता देने की आविशक्ता पर जोर दिया और उन्हें भविष्ची की पीडियों के लिए सुरक्षित रखने के लिए प्रोयक्टिब कदम उठाने की जरूरत पर बल दिया उनका दावा था कि ट्रैम शहर की पर्यटन की संभावना, अर्थ विवस्था और संपूर्ण कल्यान में योगदान देती है जो उससे कानूनी सुरक्षा का हगदार बनाती है ट्रैम की सुरक्षा के विपक्ष में खड़े लोगों ने ट्रैम नेट्वर्क की स्थिती और आर्थिक योगता पर संदेह व्यक्त किया उन्होंने कोड के सामने यह पक्ष रखा कि संसाधनों को किसी और प्रतिकूल योजनाओं को विक्सित करने के लिए निर्धारित किया जाना चाहिए क्योंकि कल्कता जैसी तेजी से बढ़ते हुए शहर के लिए बदलाव के अनुकूल योजनाय जरूरी है उनका दावा था कि ट्रैम के रूट्स पर ज़्यादा ध्यान देना प्रगति और विकास दोनों को ही रोक सकता है कल्कता की प्रतिष्टिक ट्रैम को सुरक्षित रखना सिर्फ परिवहन का मामला नहीं है ये इतिहास, संस्कृती और पहचान को सुरक्षित रखने का मामला है हाली में हुए करकता हाई कोड के फैसले ने जहां एकोड ट्रैम की सुरक्षा के महत्व को मायनत्या दी वहीं दूसरी और विरासित सुरक्षा और शहरी विकास के बीच एक संतुलन को स्थापित किया इस वीडियो को देखने के लिए आपका शुक्रिया इस ख़बर के बारे में विस्तार से जानने के लिए हमारे वेबसाइट पर जरूर जाएं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और हमारे चैनल बारे मेंच को सब्सक्राइब करना ना भूले सब्सक्राइब तो आई यूट्यूब चैनल और क्लिक दे बल आइकोन